नेक्स्ट टॉपिक आता है हमारे पास प्लास्टर ऑफ पेरिस। ये आपने already plaster of Paris 10th class में भी आपने ऑलरेडी डिस्कस किया होगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और मेडिकल्स में इसका सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है। ये कहता है कि भाई सी ए एस ओ फोर यानी कि कैल्शियम सल्फेट, ठीक है, कि जब आप प्रोसेस कराते हो वाटर की प्रेजेंस में, यानी कि ऑस्मोसिस वहाँ पे कुछ थोड़ा सा इसको पानी चाहिए होता है, ठीक है। वाटर की प्रेजेंस में जब आप इस प्रोसेस को कंप्लीट कराते हो, यानी कि जिप्सम को जब वाटर में ऐड किया जाता है तो ये कन्वर्ट हो जाता है कुछ इस टाइप का, ठीक है, यानी कि कुछ वाटर बाहर निकल जाएगा, एक मॉलिक्यूल यानी कि एक मोल्स यहाँ पे ऑलरेडी कंसंट्रेशन फॉर्म में इसके पास ऑलरेडी प्रेजेंस होगा, ठीक है। यूज कहाँ करते हो भाई? Plaster of Paris is use the white powder. White powder बनाने के लिए इसका सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है। दूसरा कहता है कि it use for setting broken and आपके पास जो बोन्स वगैरह यानी कि हड्डी वगैरह टूट जाती है, जो आपके ऑर्थो स्पेशलिस्ट डॉक्टर होते हैं जो आपको प्लास्टर करते हैं, यानी कि जो आपको कहीं पे हड्डी टूट जाती है, कहीं फ्रैक्चर हो जाता है, तो उसमें पे डॉक्टर्स क्या करते हैं, आपको प्लास्टर करते हैं। तो प्लास्टर करने के लिए जो, अ, मटेरियल यूज़ किया जाता है, जो कॉटन जो आपके पास, अ, जो मटेरियल यूज़ किया जाता है, उस मटेरियल के अंदर क्या होता है, प्लास्टर ऑफ पेरिस डला हुआ है, यानी कि जिप्सम उसके अंदर ऑलरेडी डला हुआ होता है। आपने देखा होगा कि कुछ पट्टियां होती हैं, उन पट्टियों को पानी में डाला जाता है और उनके अंदर व्हाइट कलर का पाउडर डला होता है, ठीक है। और जब उसको पानी में डालते हैं और पानी में से जब उसको निकालते हैं और जब आपकी बॉडी पे उसको, जैसे मान लो हाथ पे है, अब हम क्या कर रहे हैं, हाथ पे हमने उसको पेस्ट कर दिया, जैसे उसको हाथ पे पेस्ट किया जाएगा, पेस्ट करने के साथ साथ आपने देखा होगा कुछ टाइम बाद उसमें से हीट यानी कि एक तरह की एनर्जी निकल रही होती है, ठीक है। अब वो जब एनर्जी निकलती है तो उसके बाद ये क्या हो जाता है, स्टेबल फॉर्म में आना स्टार्ट हो जाता है। किस फॉर्म में आना स्टार्ट हो जाता है, स्टेबल फॉर्म में। स्टेबल फॉर्म होने का मतलब है कि वो अपने ऑक्साइड बना के अपने आप को ड्राई कर चुका होता है, और जितने जल्दी जितने फास्ट वो अपने आप में ऑक्साइड बनाएगा उसके अंदर स्टेबिलिटी आपको उतनी ज़्यादा देखने को मिलेगी। और वो प्लास्टर आप देखो देखते देखते कुछ टाइम में क्या हो जाता है, वो हाईली स्टेबल हो जाता है। स्टेबल होने का मतलब यही है कि उसने ऑक्साइड बना दिए हैं और ऑक्साइड बनाने के अकॉर्डिंग अब वो ड्राई होना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। फिर ये बोलता है इट इज़ फॉर मेकिंग, आपके पास कुछ टॉय वगैरह होते हैं, कुछ स्टैचूज वगैरह बनाने के लिए या कोई इंटरनल स्ट्रक्चर बनाने के लिए हम इसका यूज करते हैं, ठीक है। फिर बोलता है कि It, uh, it making for the black boards and the chalks. जो ब्लैक बोर्ड्स के चॉक्स बनाए जाते हैं उनके अंदर भी हम क्या करते हैं, जिप्सम वगैरह का हम यूटिलाइज करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे इम्पोर्टेंट जो पार्ट्स होते हैं कैल्शियम के वो यहाँ पे कंप्लीट होते हैं। फिर भी किसी बच्चे को कोई डाउट रहता है, किसी बच्चे का कोई फिर भी, अ, कोई मेजर प्रॉब्लम है, यदि जो बच्चा नियर बाई इंस्टीट्यूट है तो बच्चा इंस्टीट्यूट में आके हमसे डाउट ले सकता है फिजिकली, ठीक है। ऑल्सो हमारी फैसिलिटीज़ आप लोगों के लिए सपोर्ट, अ, फैसिलिटीज़ आप लोगों की सपोर्ट करने के लिए हैं। बी फ्रैंक, आपको मतलब डाउट लेने से पहले कुछ भी सोचने की मतलब ऐसा कोई ज़रूरत है नहीं कि टीचर्स मिलेंगे या बताएंगे नहीं बताएंगे, तो डेफिनेटली I am sure, ठीक है, कि जो बच्चा भी, अ, इंटरेस्टेड होगा डाउट पूछने के लिए तो उसको कंफर्म डाउट्स बताए जाएंगे। यहाँ तक हमारे चैप्टर्स है वो कंप्लीट होता है। हमारे पास व्हाट्सएप ग्रुप होते हैं, आप उनसे जुड़ सकते हैं। फिर भी बच्चों से मैं एक बात ज़रूर कहूँगा कि, अ, जिस तरीके की बीमारियाँ या जिस तरीके की कंट्री आप प्रॉब्लम इस टाइम पे फेस कर रहा है, तो यहाँ पे आज आप बच्चे को अपने आप का सेल्फ टीचर या self, self counsellor, self mentor बनने की खुद को ज़रूरत है भाई। अ, जब आप फिजिकल क्लासेस के अंदर प्रेजेंट होते हो तो फिजिकल क्लासेस में आप लोगों को गाइड किया जाता है, आप लोगों की काउंसलिंग की जाती है, आप लोगों को चीज़ें बार-बार बताई जाती हैं, समझाई जाती हैं। बट आज आपका देश और आप दोनों उस कंडीशन पे हो कि कोई किसी को सजेस्ट नहीं कर पा रहा, क्योंकि हर किसी का कम्युनिकेशन है जो वो काफ़ी वीक हो गया है, काफ़ी डिसेबल हो गया है। तो उस केस में आपको ज़रूरत है कि आप अपनी काउंसलिंग खुद करें, अपने आप को खुद सपोर्ट करें, और फिर भी अपने आप को आप एक मोटिवेट और पॉजिटिव फील कराएं। अ, डिप्रेस होने की ज़रूरत नहीं है। और जो हैबिट्स आप में छोटे बच्चों से, छोटे बच्चों के अंदर जो डेवलप की जाती हैं, उन हैबिट्स को मेंटेन रखें, उन हैबिट को डिस्टर्ब ना होने दें, ठीक है। टाइम से पे सोना, टाइम पे उठना, जैसे डेली रूटीन के साथ स्कूल में आते थे उसी डेली रूटीन के साथ आप घर पे रह के होमवर्क करना, ठीक है। क्योंकि जो रिस्पॉन्सिबिलिटी एक टीचर की होती है, जो रिस्पॉन्सिबिलिटी एक अच्छे मेंटर के होते हैं, एक अच्छे काउंसलर के होते हैं, वो सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आपको क्या करनी है, फॉलो अप करनी है, निभानी है। उन रिस्पॉन्सिबिलिटी के बेस पे अपने आप को केयरफुल, सेफ भी रखना है, केयरफुल के साथ आपको होमवर्क भी करना है, जो अपने आप को किसी भी एक ड्रॉबैक फॉर्म में कन्वर्ट नहीं होने देना है कि काफ़ी टाइम से पढ़ा नहीं था इसलिए याद नहीं है, रूटीन में होमवर्क नहीं कर पाया इसलिए कंप्लीट नहीं है। तो सो लास्ट में मैं आप लोगों को यही बात कहना चाहूँगा, जो एक्सक्यूज़ देते हैं वो कभी रिजल्ट नहीं देते, और जो रिजल्ट देते हैं वो कभी एक्सक्यूज़ नहीं देते।
कैरियर पॉपुलेशन बढ़ रही है, कंपटीशन आपका बढ़ रहा है, ज़रूरत आपको फिर भी वही है। आप जब आपका रूटीन सारी चीज़ें नॉर्मल हो जाएंगी, देन सक्सेस वही लोग होते हैं जो खुद को टाइम देते हैं। और आज सबसे अच्छा समय स्टूडेंट्स के लिए स्पेशली बताऊंगा, सबसे अच्छा टाइम चल रहा है ये कि आप जितना चाहो उतना खुद को टाइम दे सकते हो, जितने स्किल्स आज के टाइम आप अपने आप में डेवलप करना चाहो उतने डेवलप कर सकते हो। आपको जिस एंगल से अपने आप को मॉडिफाई करना चाहो अपने आप को उस एंगल से आप मॉडिफाई कर सकते हो और आप एक बहुत अच्छे लीडर और एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म अपने लिए आप चूज कर सकते हो। आपका फील्ड कोई हो, प्रोफेशन कोई हो, जॉब कोई हो, फिर भी आप अपने खुद के लीडर जब तक नहीं बनेंगे तो वहाँ पे आपको सक्सेसमेंट नहीं मिलेगी। ठीक है, सो नोट कीजिए, फिर हम अपनी क्लास को कंटिन्यू करते हैं। हेलो बच्चों, मैं आशीष गुलिया, आपका chemistry टीचर। आज हम स्टार्ट कर रहे हैं एक नए चैप्टर को जिसका नाम है हाइड्रोजन। इसके अंदर हम हाइड्रोजन के बारे में कुछ प्रॉपर्टी पढ़ेंगे। हालांकि जब हमने चैप्टर थर्ड पढ़ा क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट, तो हमने वहाँ पे एक स्पेशल एंड द एक यूनिक थिंग हमें वहाँ पे देखने को मिली कि आज भी हमारे पास जो हाइड्रोजन है वो एक सबसे बड़ा ड्रॉबैक बना हुआ है, क्योंकि इसका जो बिहेव है वो एज ए हैलोजन्स भी होता है और एज ए हाइड्रोजन भी होता है। ठीक है, तो अब देखते हैं इसके बारे में हमें क्या-क्या चीज़ें सीखने को मिलती हैं। ठीक है, फर्स्ट हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने लिखा पोजीशन ऑफ हाइड्रोजन, कि हाइड्रोजन की जो पोजीशन है वो कहाँ पे है। ठीक है, आपके डेफिनेटली बहुत सारे क्वेश्चंस होंगे, आपको uh, जब चैप्टर पढ़ना स्टार्ट कर रहे होंगे तो आपके दिमाग में एक चीज़ आ रही होगी कि हाइड्रोजन के ऊपर पूरा चैप्टर बना हुआ है तो डेफिनेटली इसमें ऐसा क्या खास बात है। और दूसरा कि भाई ये एक मेटल है या नहीं है, एल्कली मेटल्स ना होते हुए भी इसको एल्कली मेटल्स में रखा गया है। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस होंगे जिनके लेक्चर, जिन क्वेश्चंस के आपको आंसर डेफिनेटली इस लेक्चर के अंदर मिलेंगे। जैसे आपके पास आपको खुद लेक्चर कंप्लीट होने के बाद पता चल जाएगा कि हाइड्रोजन की पोजीशन कौन सी है, हैलोजन्स का नाम हाइड्रोजन के बेस पे क्यों रखा गया है, ये इलेक्ट्रो मतलब एक मेटल ना होते हुए इलेक्ट्रोपॉजिटिव, सिर्फ एक इलेक्ट्रोपॉजिटिव नेचर की वजह से एक नॉन मेटल होते हुए गैसे फॉर्म में नेचर, बाकी सभी सॉलिड्स होते हैं। मतलब फर्स्ट ग्रुप के कंपेयर में इसकी काफ़ी प्रॉपर्टी बहुत ही डिफरेंट हैं, उसके बाद भी इसको रखा गया है ग्रुप फर्स्ट के अंदर, जो फर्स्ट एलिमेंट आता है वहाँ पे हाइड्रोजन को। दूसरा आपको जानने को मिलेगा कि भाई ऐसा कौन सा रीजन है जिसकी वजह से जो हाइड्रोजन है वो काफ़ी सारे रिएक्शंस में एज इलेक्ट्रोपॉजिटिव और बहुत सारे रिएक्शंस में एज इलेक्ट्रोनेगेटिव प्रॉपर्टी क्यों शो करता है, या उसका बिहेव बार बार चेंज क्यों होता है, ऐसे कौन से रीजंस होंगे, आपको डेफिनेटली वो भी इस लेक्चर के कंप्लीट होने पे आप लोगों को पता चलेगा। उसके बाद एक नॉन मेटल होते हुए भी जो उसका बिहेव एज ए मेटल होने के चांसेस क्यों ज़्यादा होते हैं, वो चीज़ें भी आपको लेक्चर्स के कंप्लीट होने के बाद चीज़ें समझ में आएंगी। तो नहीं कि काफ़ी सारे क्वेश्चंस हैं जो आपको डेफिनेट लेक्चर के बाद मिलेंगे। और मैं आपको ये कहूँगा जब आप लेक्चर को स्टार्ट करें, लेक्चर को डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं और जब अपने चैप्टर को आप पढ़ने बैठते हैं तो उसके बाद आपके पास डेफिनेटली कुछ क्वेश्चंस होने चाहिए और उन क्वेश्चन के आंसर आपको जितनी जल्दी आपको मिलते हैं या जितनी जल्दी वो क्वेश्चंस के आंसर आपको एक लेक्चर बेस पे आपको प्रोवाइड किए जाते हैं तो आपका कॉन्फिडेंस भी उतना ही ज़्यादा बढ़ेगा। तो यानी कि लेक्चर्स को आप जब देखते हो या लेक्चर्स से आप जब स्टडी करते हो तो आपके अंदर एक क्यूरियोसिटी होनी चाहिए कि हाँ मुझे इस लेक्चर से ये बेनिफिट हो रहा है, ये चीज़ सीखने को मिल रही है। और ये मैं आपको डेफिनेटली बोल सकता हूँ कि हमारे लेक्चर्स में आपको जितना आपने सोचा उससे ज़्यादा आपको नॉलेज सीखने को मिलेगी, बस थोड़ा सा आपको पेशेंस रखने की यहाँ पे डेफिनेटली ज़रूरत है। तो आओ हम स्टार्ट करते हैं चैप्टर्स को। चैप्टर हमारा ये है पोजीशन ऑफ हाइड्रोजन। तो हाइड्रोजन की पोजीशन कहाँ है? पोजीशन का पता करने के लिए हमारे पास सबसे बेस्ट ऑप्शन है कॉन्फ़िगरेशन। ठीक है, सबसे पहले बात हाइड्रोजन का जो एटम्स होता है उसको एच से रिप्रेजेंट किया जाता है। इसका एटॉमिक नंबर वन होता है। इलेक्ट्रो कॉन्फ़िगरेशन वन एस वन होती है, जिससे मुझे जब मुझे पता चलता है कि ये फर्स्ट पीरियड एंड ये first period and first group का ये एलिमेंट है, हमें यहाँ से इसके बारे में पता चलता है। उसके बाद क्योंकि वो चीज़ें हमें यहाँ से पता चल जाती हैं, ठीक है। दूसरा कि हाइड्रोजन का जो नेम है, नेम ऑफ फैमिली, वो हम ग्रुप 17 को यूज करते हैं, क्योंकि ग्रुप 17 का जो नाम है वो क्या है, जैसे हैलोजन फैमिली मेंबर तो बेस्ड ऑन हाइड्रोजन रखा गया है, ठीक है। Hydrogen name of family group 17, ठीक है। We known as halogens. And इसका जो बिहेव होता है वो एज ए अल्कली मेटल्स भी होता है। Behave of hydrogen atom as a alkali metals. Alkali metals कैसा होगा? इलेक्ट्रोपॉजिटिव। सी टी कैसा बिहेव होगा भाई यहाँ पे? इलेक्ट्रो पॉजिटिव जैसा इसका क्या हो जाएगा? बिहेव हो जाएगा। ठीक है, ऑक्सीडेशन नंबर की बात करते हैं। ऑक्सीडेशन नंबर ये दो तरह के फॉलो करता है, positive oxidation number plus one and negative oxidation number minus one. और ओनली एक ऐसा हाइड्रोजन, मतलब हाइड्रोजन ओनली एक ऐसा एलिमेंट है जिसके अंदर मतलब ये अपने टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन को लूज कर देता है in a chemical reaction. Only hydrogen atom lose the electron completed on outermost shell. कि आउटरमोस्ट से अपने टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन को लूज कर देता है and show the behave as a neutral, and show the behave as a neutral.
as a neutral. और हमें हाइड्रोजन के बारे में जो सबसे खास बात यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो जो देखने को मिलता है वो क्या कि hydrogen exist in nature as a diatomic form. Hydrogen atom, hydrogen atom is exist in nature as a diatomic in nature, diatomic in nature कि जो इसका बिहेव होता है वो कैसा होता है, डायटोमिक। रिवाइज करा देता हूँ एक बार। हाइड्रोजन एटॉमिक नंबर जिसका एक होता है, इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन वन एस वन होती है। हाइड्रोजन एटम का जो नेम है वो दो दो ग्रुप के अंदर किया जाता है। फर्स्ट वन ग्रुप 17 हैलोजन्स वाले का जो नाम रखा गया है वो हाइड्रोजन के बेस पे रखा गया है। जो फर्स्ट अल्कली मेटल होती है उसका बिहेव भी ये फॉलो करता है। सेकंड कि जिसको हम हैलोजन्स के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट पॉइंट जो हमारे पास है कि behave of hydrogen atom as alkali metals, यानी कि जो बिहेव होता है वो जैसे, अ, अल्कली मेटल्स का बिहेव होता है वैसे ही बिहेव हाइड्रोजन का होता है, क्योंकि alkali metals are electropositive in nature, तो हाइड्रोजन भी क्या होता है, इलेक्ट्रोपॉजिटिव होता है नेचर के अंदर। फिर हमारे पास नेक्स्ट पॉइंट निकल के आता है ऑक्सीडेशन नंबर। तो हाइड्रोजन ऑक्सीडेशन नंबर अपना वैसे तो तीन तरीके से फॉलो करता है, फिर भी हम दो ही तरीके से पढ़ते हैं, पॉजिटिव एंड द नेगेटिव। और इसके पास एक और टेंडेंसी है कि only hydrogen atom lose the electron completely on the outermost shell and show only behave neutral, यानी कि आउटर मोस्ट सेल में जितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होते हैं कंप्लीट को ये लूज कर देता है, और उसमें हमारे पास कौन आता है, हाइड्रोजन। तो हाइड्रोजन को, हाइड्रोजन के आउटर मोस्ट में एक इलेक्ट्रॉन होता है और उस एक इलेक्ट्रॉन को कंप्लीटली लूज करने की टेंडेंसी भी ये रखता है। ये इसकी सबसे बड़ी खास बात है। फिर हाइड्रोजन एटम जो एग्जिस्ट करता है वो एज ए डायटोमिक फॉर्म के अंदर, यानी कि काफ़ी सारे एटम्स को हम, अ, डेली एक्टिविटीज़ में या डेली नेचर में हम देखते हैं, तो वहाँ पे हमें सबसे जो यूनिक प्रॉपर्टी देखने को मिलती है हाइड्रोजन के बारे में कि भाई ये गैसीय एटम है और गैसीय एटम जो नेचर में होता है वो डायटोमिक फॉर्म में पाया जाता है। और जब जब हम इसकी स्टडी करेंगे, मतलब कभी भी हमें ज़रूरत पड़ती है कि हमें अब स्टडी करनी चाहिए हाइड्रोजन की, तो हम उसकी प्रॉपर्टी, उसका बिहेव, उसका नेचर, जो ये प्रॉपर्टी जो हम यूज़ करते हैं वो एज ए, जो प्रॉपर्टीज हम जो यूज़ करते हैं तो एज ए डायटोमिक फॉर्म में करते हैं। हम प्रॉपर्टीज़ को मोनो एटॉमिक फॉर्म के अंदर यूज़ नहीं करते, क्योंकि मोनो एटॉमिक फॉर्म में इसके स्ट्रक्चर को देखना, उसके स्ट्रक्चर पे रिसर्च करना बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। ठीक है, तो नोट करेंगे, फिर हम क्लास करेंगे अपनी कंटिन्यू।